नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden India की इस प्रेस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि आज मुख्य समाचार की कुछ काम की बड़ी खबरें और इसी के साथ में सोने और चांदी के भाव को लेकर बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो फटाफट से हम सारी खबरों को जान लेते हैं, लेकिन आपसे एक छोटी सी विनती है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक करने के साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ओके तो बढ़ते हैं पहली खबर की ओर। तो भारत सरकार ने व्हाट्सएप से हर मैसेज को डिजिटल फिंगरप्रिंट करने के लिए कहा। जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार ने हाल ही में व्हाट्सएप से कहा है कि वो अपने प्लेटफॉर्म से भेजे जाने वाले हर मैसेज को बिना एन स्क्रीन तोड़े डिजिटल फिंगरप्रिंट करे। इससे व्हाट्सएप पर शेयर किए जाने वाले सभी कंटेंट को ट्रेस किया जा सकता है। इस मामले में सरकारी अधिकारियों ने बताया कि व्हाट्सएप को यह पता होना चाहिए कि कोई मैसेज कहाँ से शुरू हुआ है और उसे कितने लोगों द्वारा पढ़ा गया है और फॉरवर्ड किया गया है और उसे मैसेज पढ़े बिना इसे सुनिश्चित करना चाहिए, है ना। तो अगली खबर है, बैंकों में 12000 पदों पर निकली भर्तियाँ, ऐसे होगा सिलेक्शन। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी लंबे समय से बैंक जॉब की तैयारी करें तो आपके लिए खुशखबरी है। दरअसल अब institute of banking personnel selection IBPS ने आईबीपीएस आरआरबी एग्जाम 2019 के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और इसके तहत ऑफिसर और ऑफिसर असिस्टेंट के पदों पर भर्तियाँ निकाली है। आवेदन की तारीख जो है 18 जून 2019 से शुरू हो चुकी है और आवेदन की अंतिम तारीख 4 जुलाई 2019 तक है। इसके अलावा दोस्तों कुल 12000 पदों पर भर्तियां निकली है, जिसकी अधिक जानकारी आपको I B P S dot in की वेबसाइट पर मिल जाएगी। ओके, तो अगली खबर है, सावधान, ज़्यादा मांसाहार करते हैं तो हो सकती है मौत, शोध का दावा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी ज़्यादा मांसाहार करते हैं तो सावधान हो जाइए। शोधकर्ताओं का कहना है कि ज़्यादा मांस खाने से मौत हो सकती है। इसे लेकर चेतावनी जारी करते हुए शोधकर्ताओं ने कहा है कि जो लोग रेड मीट का ज़्यादा सेवन करते हैं उनकी जल्दी मृत्यु का खतरा ज़्यादा बना रहता है। शोध का कहना है कि रेड मीट की जगह पे मछली, अंडे, साबुत अनाज और सब्जियां खाने वाले व्यक्ति ज़्यादा लंबे समय तक जीते हैं। यह शोध हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में हुआ है। इसमें शोधकर्ताओं ने ज़्यादा तादाद में रेड मीट खाने और जल्दी मृत्यु होने के बीच संबंध खोजा है, है ना। तो अगर आप भी मांसाहारी है और रेड मीट का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करते हैं तो हो सके उतना कम खाइए और शाकाहार जीवन को अपनाएं। यह आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा है। ओके, तो अगली खबर है, मारा गया जैश कमांडर सज्जाद भट्ट, पुलवामा हमले में इस्तेमाल हुई थी इसकी जी दोस्तों, जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को मंगलवार को बड़ी कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में जैश ए मोहम्मद के कमांडर सज्जाद भट्ट को मार गिराया है। अनंतनाग में सज्जाद भट्ट के साथ एक और आतंकी मारा गया है। सज्जाद की कार का इस्तेमाल चौदह फरवरी को पुलवामा में सीआरपीएफ काफिले पर हमले में किया गया था। इसके अलावा पुलवामा में आईईडी ब्लास्ट के मास्टरमाइंड को भी मार गिराया है। ओके, तो अगली खबर है, ड्राइविंग लाइसेंस के नियमों में बड़ा बदलाव, मोदी सरकार ने आठवीं पास की अनिवार्यता हटाई। जी हाँ दोस्तों, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने ड्राइविंग लाइसेंस के नियमों में बड़ा बदलाव किया है। नियमों में बदलाव के संबंध में मंत्रालय की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने या रिन्यू कराने के लिए आठवीं पास शैक्षणिक योग्यता की आवश्यकता नहीं है, है ना। तो चलिए अगली खबर की बात करें तो इन ट्रेनों को चलाएगी प्राइवेट कंपनियां, लेकिन नहीं बढ़ा सकेगी किराया। जी हाँ दोस्तों, शताब्दी और राजधानी जैसे प्रीमियम ट्रेनों की कमान निजी हाथों सौंपी जा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार रेल मंत्रालय इसकी योजना तैयार कर रहा है। यात्रियों को बेहतर सुविधा मुहैया करवाने के लिए रेल मंत्रालय ने यह योजना तैयार की है।
और इस तरह से रेलवे का खर्च कम होगा और यात्रियों को अच्छी सर्विस भी मिलेगी। यहाँ पर खास रिपोर्ट देख सकते हैं। निजी कंपनियों को दिया जाएगा ट्रेन चलाने का ठेका। शताब्दी राजधानी जैसे ट्रेनों से इसकी शुरुआत होगी। रेलवे के मुताबिक प्रीमियम ट्रेनों की यात्री सुविधाएँ बढ़ाई जाएगी। रेलवे के डिब्बे और इंजन की जो ज़िम्मेदारी होगी वह रेलवे की ही होगी। ओके तो अगली खबर है, सरकार ने तैयार किया नया प्लान, अब आसानी से मिल जाएगा चोरी हुआ फोन। जी हाँ दोस्तों, भीड़भाड़ वाले इलाकों में जाते हुए यह डर बना रहता है कि कहीं हमारा फोन चोरी ना हो जाए। फोन चोरी होने पर पैसे का जो नुकसान होता है वह तो होता ही है, इसके अलावा हमारे तमाम डेटा भी उसमें से निकल जाते हैं। इसकी वजह से हमें कई बार नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि कई बार पुलिस में शिकायत दर्ज करवाने के बाद भी फोन हाथ नहीं लग पाता है। लेकिन अब दूरसंचार विभाग ने देश के सभी मोबाइल फोन का डेटाबेस तैयार किया है, जिसमें सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर का नाम दिया गया है, जिसमें देश के सभी मोबाइल फोन का आईएमईआई नंबर रजिस्टर किया जाएगा। अगर आपका फोन चोरी हो जाता है तो पुलिस में शिकायत करने के बाद यहाँ से आपका फोन ब्लॉक कर दिया जाएगा। फिर वह किसी भी ऑपरेटर के नेटवर्क पर काम नहीं करेगा और इस डेटाबेस की वजह से पुलिस को यह फोन खोजने में भी आसानी हो जाएगी। ओके तो बात करें सोने और चांदी के भाव की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वैश्विक स्तर पर कीमतें बढ़ने से दिल्ली सराफा बाजार में चमके सोना और चांदी। जी हाँ दोस्तों, वैश्विक स्तर पर कीमती धातुओं में रही तेजी के बल से दिल्ली सराफा बाजार में सोना सौ रुपये बढ़कर तैंतीस हजार सात सौ बीस रुपये प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया। तो वही बात करें चांदी की तो एक सौ तीस रुपये चमक कर चांदी अड़तीस हजार दो सौ बीस रुपये प्रति किलोग्राम पर बोली गई। ओके तो आज का सामान्य ज्ञान का प्रश्न है कि विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? इसका जवाब नीचे कमेंट करके बताइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। सही जवाब देने वाले विजेताओं के नाम रैंडमली सिलेक्ट किए जाएंगे और आप जीत सकते हैं Golden India टीम की तरफ से मोबाइल, टीवी, लैपटॉप, कंप्यूटर और भी ढेर सारे स्मार्ट गैजेट। धन्यवाद, जय हिंद।